हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का अपने चैनल Creator Rahim में स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग एनीमिया में क्या खाना चाहिए इस टॉपिक पर जानेंगे। उससे पहले यह जानना जरूरी है कि एनीमिया क्या है, इस बीमारी से पीड़ित व्यक्ति को क्या तकलीफ होती है। एनीमिया ऐसी स्थिति को कहते हैं जिसमें व्यक्ति के शरीर में खून के लाल रक्त कोशिकाओं की संख्या धीरे धीरे कम होने लगती है। एनीमिया से पीड़ित व्यक्ति को सांस लेने में परेशानी होती है। इसके अलावा थकान, चक्कर आना, सिर दर्द आदि समस्याएँ होती हैं। अगर आप एनीमिया के शुरुआत में ही ध्यान दें तो आप इस बीमारी से बच सकते हैं। चलिए आगे मैं आपको वीडियो में पांच ऐसी चीज़ों के बारे में बताऊंगा जिनके सेवन से आप एनीमिया से बच सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में घंटे के निशान दबा दीजिए ताकि जब भी हम वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन आपको मिले। नंबर एक, चुकंदर। एनीमिया से पीड़ित व्यक्ति को चुकंदर का सेवन बेहतरीन विकल्प है। चुकंदर में आयरन भरपूर पाया जाता है। इसके सेवन से खून की कोशिकाओं को नया जीवन प्राप्त होता है। आप इसे सलाद, जूस के रूप में ले सकते हैं। नंबर दो, टमाटर। टमाटर हर घर में खाई जाती है। इसे सलाद, चटनी आदि के रूपों में उपयोग किया जाता है। टमाटर भी एनीमिया में फायदेमंद होता है। इसमें iron, vitamin C, vitamin E और लाइकोपिन पाया जाता है जो शरीर में खून की कमी को दूर करता है। नंबर तीन, हरी पत्तेदार सब्जियां। हरी पत्तेदार सब्जियां आयरन का अच्छा स्रोत होती हैं, इसलिए शरीर में हीमोग्लोबिन के स्तर को बढ़ाने के लिए और एनीमिया से निजात पाने के लिए आप नियमित रूप से हरी पत्तेदार सब्जियों का सेवन करें। आप अपने आहार में पालक, बथुआ, ब्रोकली, मेथी आदि सब्जियों का सेवन कर सकते हैं। नंबर चार, शहद। अगर आप शहद खाना पसंद करते हैं तो अपने आहार में शहद को शामिल कीजिए। इसमें आयरन की मात्रा अधिक पाई जाती है जो एनीमिया को दूर करने में मदद मिलेगी। नंबर पाँच, फलें। फलों में आप सेब, केला, अनार आदि फलों का सेवन कर सकते हैं। सेब को आप सर्दी गर्मी हर मौसम में खा सकते हैं। सेब के सेवन से शरीर में आयरन और खून की कमी नहीं होती है। इसके अलावा अगर आप अनार खाते हैं तो यह खून की कमी दूर करने का अच्छा उपाय है। इसलिए एनीमिया में इन फलों का सेवन जरूर करें।